वुकेश निसी बॉलीवड के वन अफ दे मोस्ट अंडरेटेड एक्टर है उन्होंने बहुत अच्छा काम किया इसके बाउजुद बॉलीवड के बज़ाए साउथ ने उनको पहचान दी शली साउथ में जाकर वो ज्यादा काम करते है और आजकर फिर से बॉलीवड में उनक अब्रोड जाहिर कर रहे हैं मुकेश लिशी ने सनी देउल के साथ काफी फिल्मों में काम किया है जैसे घातक हो गई इंडियन हो गई लेकिर घातक का नाम इस्पेसलिए याद रहता है उनको बुकाज 1996 में आई मूवी घातक में एक हाथसा हो गया था मुकेश लिशी जो क मैं सावनी गुंड़े दिखाते हैं और जब भी किसी एक्टर से रहसल करते हैं उनको बहुत ही जगजोड देते हैं तो टीनू और मा घातक में सनी देऊल के खिलाब मुकेश दिशिषी को तलवार वाली सीन्द को समझा रहे थे और तलवार को बहुत रफ तरीके से इसे मैं मुक्यश लिशी से गल्की हो गई और सनी देओल को तलवार लगई उस वक्त सनी देओल कुछ नहीं बोले लेकिन बाद मोक्यश लिशी को डर लगा उनको लगा इतना बड़ा इंडियन जो कि South की रीमेक थी तब तक मुकेश रिसी साउथ में सिफ्ट हो चुके थे और इस मुवी का रीमेक थी इंडियन उसके ओरिजिनल वर्जन में मुकेश रिसी ने उसी आतंगवादी का रोल प्ले किया था तो जब इंडियन की सूटिंग हो रही थी तक वहाँ पर डिंबल कापाडिय की छोटी बेंच सिंबल कापाडिय के हाथ में गैजेट था जो कि आपके स्टैप्स को मुमेंट को ट्रैक करता है आज की डेट में उसको स्मार्ट बॉस कह लीजी सोची उस जमाने में सनी देवल क टेट में जो लोग रहते थे उनके बास इतने हाई गैजेट थे बराल जब उन्होंने देखा कि बहुत तगड़ा गैजेट सनी देवल के पास पहुंच चुका है ऐसे में मुकेश रिशी उसको देखते रह गए बड़ कुछ बोल नहीं पाए कुछ दिना बाद मुकेश र कि इस फ्लैज लग से सनी देवल के दो डिफरेंट डवतार दिखाई देते हैं आपको भी मुकेश रिशी कोई ऐसी मुवी आदे जिसका जगर हम नहीं कर पाएं या पर सनी देवल से चुड़ा कोई ऐसा किस्ता जिसको आप जानते हैं प्लीज कमेंट बॉक्स में सेयर करन कमेंट करना बिलकुल मत बूलिएगा